नमस्कार दोस्तों, मैं vinay singh आपका फिर एक बार स्वागत करता हूं अपने YouTube channel money matters में। आज इस वीडियो में आप जानेंगे nse के घोटाले के बारे में, nse में क्या घोटाला हुआ और उसका इम्पैक्ट आपके और इससे पहले निवेशकों के ऊपर क्या पड़ा, यही सब इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। वीडियो शुरू करने से सबसे पहले आप सभी दोस्तों से मेरा निवेदन है, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे कि मेरे सारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँचें। तो आपको बता देते हैं कि एक को को लो सी ओ एल ओ, इसका मतलब है को लोकेशन, जो एक केस चल रहा है और एक इन्वेस्टिगेशन चल रही है nse में पिछले दो साल से, उसी के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा। इसको dark fiber case भी बोलते हैं। वो हुआ क्या था कि nse में 2011-12 से एक जो co-location की स्कीम चली थी, जिसमें आपको सर्वर के थ्रू आपका जो है, जो भी आप ऑर्डर मारते हैं उस ऑर्डर को फास्ट करने के लिए co-location चला था, जो nse के प्रमाइसेस में था। वो मैं आपको अभी सब बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। अच्छा हुआ हुआ उससे क्या है कि जब ये अभी हो गया है फाइनल केस, और इस केस के फाइनल होने के बाद nse को बोला गया है कि छः महीने तक आप अपना कोई भी आईपीओ या कोई भी डेरिवेटिव अपने में ऐड नहीं कर सकते। इसी तरीके से इसका जो एक आईपीओ आने वाला था दस हज़ार करोड़ रुपए का, वो आईपीओ भी बैन कर दिया गया है। और छः महीने के बाद पर इसमें जो अजय त्यागी इनके हैं, उन्होंने बोला चलो कम से कम ये तो ठीक है कि हमें छः महीने बाद हम ला सकते हैं, तो ज़्यादा से वो नहीं है कि नहीं nse के ऊपर परमानेंटली कुछ बैन नहीं हुआ। एक्चुअली वैसे हो भी नहीं सकता था क्योंकि nse टॉप स्टॉक एक्सचेंज में आता है। पर ये एक सीरियस मैटर है। सीरियस मैटर क्यों है तो मैं आपको बताता हूँ। दो हज़ार पंद्रह में एक विसिल ब्लोअर थे, उन्होंने एस SEBI को लिखा था nse के ये जो इस तरीके से जो प्रेफरेंशियल एक्सेस जो दिया जा रहा था कुछ कस्टमर्स को, कुछ ब्रोकर्स ब्रोकर्स हाउस को, कुछ इंडिविजुअल्स को trading के लिए, तो वो जो है हाई फ्रिक्वेंसी ट्रेडर्स हुआ करते थे और ब्रोकर्स हुआ करते थे, उन्होंने एक एक्सेस ले रखा था जिसके थ्रू उनके जो ऑर्डर्स पहले लग जा रहे थे। और वो ये जो था बिल्कुल एक गलत प्रोसेस थी। आप अगर किसी जैसे अपने लैपटॉप से, अपने कंप्यूटर से या अपने मोबाइल से आप कोई भी ऑर्डर प्लेस करते हैं तो होता क्या है, वो ऑर्डर सबसे पहले आपके आपके जाता है ब्रोकर के पास, ब्रोकर के सर्वर में जाता है, ब्रोकर के सर्वर से वो फर्दर जो nse के सर्वर में जाता है। पर nse ने क्या किया था, nse ने एक अपने ही प्रीमाइसेस में एक लोके co-location कर दिया था कि जहाँ पे सारे ऑर्डर पहले ड्रॉप होते थे, तो वो थोड़ा सा एक फास्ट हो गया था कि वहाँ आने के बाद और जिसका ऑर्डर पहले आता था और उसी का सेल और बाई का टैली करने के बाद वो ऑर्डर फर्दर आगे लग जाता था, जो जिसका ऑर्डर पहले आता था उसका ऑर्डर पहले लगता था। तो इस तरीके से प्रोसेस थी। पर इसी में ही जो लूप होल ढूंढने वाले होते हैं उन लोगों ने लूप होल भी ढूंढा और वो ढूंढने के बाद उन्होंने एक और जो है कोलोकेशन स्थापित किया nse के प्रीमाइसेस में ही, और वहाँ से उन्होंने कुछ स्पेशल लोगों को ये इस तरीके से एक्सेस दी जो कि प्रेफरेंशियल एक्सेस थी और जिससे कि उनके ट्रेड जो थे वो जल्दी हो रहे थे। अब हुआ कैसे था वो मैं आपको सब बताऊँगा। तो आप बता देता हूँ, इसमें इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है एफ एस आई ओ, इसका जो है फुल फॉर्म होता है सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस। अब ये समझ लीजिए कि ये इसको भी इसमें इन्वॉल्व कर दिया गया। ये जो होता है इसका मेन काम होता है फंक्शनल यूनिट्स, जिसकी क्या क्या है, बैंकिंग का, लॉ का, operator affair, operate corporate affairs, taxation और इस तरीके के जितने भी कैपिटल मार्केट, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में जो भी फ्रॉड होते हैं उनकी इन्वेस्टिगेशन यही एजेंसी करती है। अभी आपको बताता हूँ, इस एजेंसी के अलावा भी और भी कई नाम हैं जो इसमें क्या बोलते हैं इन्वॉल्व हैं। सीबीआई ने एक एफआईआर भी रजिस्टर की है और SEBI भी इसका, SEBI भी इसमें जो है इन्वॉल्व है, वो भी अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रही है। इसके साथ में सीबीआई और आरबीआई जैसी बड़ी बड़ी एजेंसी भी इसमें इन्वॉल्व हुई हैं जो कि इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। अब इसमें इस प्रॉब्लम, इस पूरे उसमें जो भी ये स्कैम हुआ है, जो फ्रॉड हुआ है, उसमें कौन कौन था। ओपीजी सिक्योरिटी का इसमें नाम आ रहा है जो दिल्ली बेस्ड कंपनी है, और इनका इन, इन्होंने भी इसमें फ्रॉड में यही लोग ज़्यादा इन्वॉल्व थे और उनको इनको जो इनके सर्वर बैठे हुए थे ये अपने जो है ओपीजी ने Singapore, Ghana, Dubai, Chennai, China वगैरह से इन्होंने वहाँ इन कंट्रियों से स्पेशल एक्सेस दिलवाया था। तो और इसमें जो है अमन कर करदरी और क्या बोलता है संजय गुप्ता, अजय नौरतन शाह, ये इनके सबके जो कि इनको जो एल्गोरिदम, एल, एल्गोरिदम जो सॉफ्टवेयर है ये चाणक्य का था, इन्होंने प्रोवाइड कराया था। तो यही लोग इन्होंने यही थे जो मैन इन्होंने काम इस तरीके से किया था जो इसमें इन्वॉल्व थे। इसमें बता देता हूँ आपने कि इसमें पांच डिसीजन दिए हैं SEBI ने, वो पांचों डिसीजन के बारे में बात करूंगा बाद में, आपसे पहले आपको बताया था हुआ क्या था। अब इस जो ये वीडियो देख रहे हैं कि तो इस वीडियो में आप देख रहे होंगे कि एक आपको दिखाई दे रहा होगा, अभी थोड़ा सा इसमें प्रॉब्लम आ रही है, ये एक दो सर्वर हैं। ये जो दो सर्वर मैं इसमें में बनाया है, इस दो सर्वर होता है, पहला होता है मेन सर्वर, दूसरा होता है जो कि इसके अगर मेन सर्वर के ख़राब होने पे दूसरा सर्वर काम करता है, और दोनों सर्वर काम दोनों का एक ही है, दोनों में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो दोनों दो सर्वर होते हैं। और एक अब इसमें देखिए मैंने तीन दिखाए, ए बी और सी। जो ए है इसमें ये ऑर्डिनरी ब्रोकरेज हाउस हैं जो कि मतलब इन्होंने कोलोकेशन के पहले नहीं लिया था और ये जो नॉर्मली अपने ऑर्डर प्लेस करते थे। और उसके बाद दूसरे थे जो मतलब ब्रोकरेज हाउस जिन्होंने मतलब कोलोकेशन को चूज़ किया था बाद में, और उसके बाद वो अपने ऑर्डर ये कोलोकेशन की फैसिलिटी के थ्रू ही आ, आगे दे रहे थे सर्वर को, पहले सर्वर को। अब तीसरे टाइप के सर्वर क्या थे, ये सर्वर जो होते हैं, ये जो तीन बाहर सर्वर लगे हुए, ये आपका ब्रोकरेज हाउस में से कोई भी एक हो सकता है। तो आप सोच लीजिए इन ब्रोकरेज हाउस के थ्रू जो है आपका आप जब कोई भी ऑर्डर देते हैं तो ए बी सी किसी तीन में से एक के पास आपका ऑर्डर जाएगा, वो कोलोकेशन के थ्रू जाने के बाद सर्वर में जाता है। तब हुआ क्या था कि ए और बी का इनका तो कोलोकेशन के थ्रू सर्वर वन में जा रहा था और जिसका पहले आ रहा था ऑर्डर उसका पहले एग्जीक्यूट हो रहा था, जिसका बाद में था वो तो बिल्कुल सिस्टमेटिक ढंग से हो रहा था। पर सी वालों ने क्या किया था, इन्होंने एक ये जो देख रहे हो सर्वर वन टू और कोलोकेशन जो देख रहे हो, कोलो, इसी का कोलो का ही कोलोकेशन नाम दिया गया था। इसी कोलो से के थ्रू इन लोगों ने क्या किया था, एक नया सर्वर, एक कोलोकेशन इन, इन्होंने nse के प्रीमाइसेस में ही इंस्टॉल किया और फ्रॉड जो करने वाले ब्रोकरेज हाउस थे उन लोगों ने इन सेकंड वाले सर्वर में, जिसमें कि ट्रैफिक कम था, जिसमें कि कोई भी दे नहीं रहा था ऑर्डर, मतलब किसी का भी ऑर्डर नहीं लगता था क्योंकि वो एक रिकवरी सर, सर्वर था। तो उसने क्या किया, इन्होंने उसके उसमें सेकंड वाले सर्वर में अपना डाल दिया, इसमें कोई भी ट्रैफिक नहीं था, इनके ऑर्डर पहले एग्जीक्यूट हुए। तो ये था फ्रॉड। अब आपको बता देता हूँ कि आप जैसे एक नॉर्मल सा एग्जांपल आप ले लीजिए कि अगर आप किसी रोड पे जा रहे हैं तो रोड के ऊपर अगर जिस रोड पे ट्रैफिक ज़्यादा होगा तो उसमें आपको टाइम लगता है और एक सिस्टमेटिक ढंग से चलना पड़ता है। और जबकि एक आपको खुली रोड मिल गई जहाँ पे आपने आप अपने गाड़ी को सौ, एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ चालीस की स्पीड से ले जा रहे हैं, तो वही काम इसमें हुआ था। ये कोलो जो और है फाइबर, डार्क फाइबर है, वो यही सब था क्योंकि इसमें फाइबर जो प्रोवाइड करने वाली कंपनियाँ, ऑर्डर जो आपका एग्जीक्यूट कराने वाली कंपनियाँ और बाकी जो nse के भी जो टॉप ऑफिशियल्स वगैरह भी इसमें इन्वॉल्व थे। तो आपको अब मेरी समझ में समझ में आ गया होगा कि प्रॉब्लम क्या थी और क्या फ्रॉड हुआ था। तो इन्होंने जो फ्रॉड करने वाली कंपनियाँ थी उन्होंने ही दूसरा सर्वर, दूसरे सर्वर में जिसमें कि कोई ट्रैफिक नहीं था, वहाँ एक कोलोकेशन इंस्टॉल करने के बाद वहाँ से अपने ऑर्डर एग्जीक्यूट करवाना शुरू कर देता है। इससे इनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ था। किसी भी कंपनी का अगर अच्छा, अच्छी कंपनी के शेयर्स हैं तो इनको सबसे पहले इनका एग्जीक्यूट हो जाता। अब मैं बताता हूँ कि इसमें हुआ क्या था। एक्चुअली क्या है कि अगर इन लोगों की बात करेंगे तो अभी इनके ऊपर पेनल्टी nse के ऊपर डाली है ये डिसऑर्ग की, तो अगर आप बोले तो ये छः सौ चौबीस पॉइंट एटी नाइन करोड़ रुपए की पेनल्टी इन्होंने लगाई है, बारह परसेंट इंटरेस्ट के साथ में ये पे करेंगे। और ये जो पूरा पैसा आएगा investor protector and education fund में जाएगा, I P E L में। तो अब ये फाइल एस्टिमेटेड जो फाइन है दस से एक हज़ार करोड़ के रुपए के आसपास का जाएगा विद इंटरेस्ट। और nse को ये बा ये बैन कर दिया गया है कि वो कोई भी डेरिवेटिव प्रोडक्ट अपने स्टॉक मार्केट में, कमोडिटी मार्केट में छः महीने तक नहीं ला सकता है। और इसी के चलते जो है इन लोगों का आपको बता देता हूँ कि जो आईपीओ था वो आईपीओ भी टल गया है और छः महीने तक इनका आईपीओ अब नहीं आ पाएगा। तो ये मेन था। अब इसमें बता देता आपको बहुत ही टॉप अगर ऑफिशियल्स की बात बताएं, रवि नारायण और चित्रा रामाकृष्णन, ये दोनों बहुत ही टॉप ऑफिशियल्स थे जो कि इसमें इन्वॉल्व पाए गए हैं। उनके उनके जो जिस टाइम का उनका वर्किंग पीरियड था वो एफ आई देखिए 2011 से 14 के बीच में इनकी 25% सैलरी को इनको पे करने के लिए बोल दिया है कि नहीं बोला आप अपने 25% सैलरी अपनी पे करेंगे। तो ये तो मैंने इनके ऊपर चार्ज दिए गए हैं। अभी मैं बताता हूँ टोटल अभी sebi ने पाँच ऑर्डर निकाले हैं। पाँच ऑर्डर में पहला ऑर्डर दिया है चित्रा रामाकृष्णन और इसके जो इसके जो सीईओ थी और इसके मैनेजिंग डायरेक्टर जो थे वो उन लोगों के ऊपर 25 परसेंट की सैलरी का इम्पोज किया है और साथ साथ में nse के ऊपर दिया है 624 करोड़ रुपए, मतलब लगभग 625 करोड़ प्लस जो है ट्वेल्व परसेंट बारह परसेंट का इन्होंने ब्याज ये इम्पोज किया है। अब इन जो दूसरे ऑर्डर पे है, दूसरे ऑर्डर पे बताते हैं, इसमें जो nse co-location co-location के बारे में अजय शाह एक थे जो कि ये भी ऑफिशियल थे, nse के असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट हुआ करते थे। इनका और इनकी पत्नी सुनीता थॉमस और एक और ऑफिशियल थे कृष्णा दगई दगली और इसकी उनकी पत्नी, ये चारों लोग इसमें इन्वॉल्व थे। और पांचवा एक नाम और आया था, तो पाँच लोगों को इनको अवार्ड किया है कि इनकी सर्विस, इनकी एक कंपनी थी फाइनेंशियल इन्फोटेक फाइनेंशियल सर्विस की, तो इसको भी बोला है कि आप किसी भी तरीके से जो है अभी nse में अभी पाँच साल तक आप कोई भी काम नहीं कर सकती हैं। और ये सारे पति पत्नी थे और इसमें एक सुप्रभात लाला जो वाइस चेयर वाइस प्रेसिडेंट थे nse के, ये सारे इन्वॉल्व पाए गए हैं। तो इन सबको भी कुछ ना कुछ सज़ा मिली है। इनको किसी को बोला है पाँच साल तक काम नहीं कर सकते, किसी को दो साल का बैन किया गया है। अब नेक्स्ट जो तीसरा जो था ये था ओपीजी सिक्योरिटी के ऊपर और इनके डायरेक्टर के ऊपर लगाया गया है। इन्होंने बोला है कि आप जो भी trading कराए थे nse, bse और एमसीएक्स एक्सचेंज पे, ये ब्रोकर्स जो है इन लोगों को अनफेयर पाया गया है और अनफेयर पाने की वजह से इनके ऊपर पंद्रह पॉइंट सत्तावन करोड़ का जो है एक चार्ज लगाया गया है, पंद्रह करोड़ सत्तावन लाख रुपए का। तो अब इसमें इनके ऊपर भी सत्रह अप्रैल 2014 से लेकर अभी तक के बारह परसेंट के हिसाब से इन्हें बोला है कि आप इसमें भी ब्याज देंगे बारह परसेंट का, और इनको जो कोई भी नए क्लाइंट एक साल तक नहीं बना सकते हैं और इनकी सर्विसेज जो है पाँच साल तक बैन कर दी गई हैं। और अब जो इसमें जो है इनके तीन डायरेक्टर थे, संजय, संगीता और ओम प्रकाश गुप्ता, ये तीन लोग थे जो पीजी उसमें इन्वॉल्व थे। अब जो चौथा डिसीजन आया था उसमें रोल मेन रोल मांगा माना है nse और उसके फॉर्मर एमडीज़ का। इनके जो है अजय शाह और सुसन थॉमस, ये जो है ये डायरेक्टर थे उस टाइम पे sebi डायरेक्टर थे। इनको जो है थर्ड पार्टी जो इन्होंने ली थी डाटा शेयरिंग के लिए, और वो इवन मतलब सही तरीके से उन्हें आइडेंटिफाई नहीं किया और इन लोगों को ऊपर भी लगाया ये कि इम्पोज किया गया है कि ये किसी भी प्रकार से पाँच साल तक sebi के मतलब सॉरी nse या bse nse के किसी भी उसमें इन्वॉल्व नहीं रहेंगे। sebi की किसी भी कंपनी जो लिस्टेड कंपनी है, सिक्योरिटी है, उसके ऊपर ये काम नहीं कर सकते। तीन साल तक का इनके ऊपर बैन लगा गया। और पांचवा जो फाइनल ऑर्डर आया है वो डार्क फाइबर और nse के ब्रोकर्स के जो सिलेक्टेड ब्रोकर्स हैं उनके ऊपर आया है। इसमें एक संपर्क इन्फो इन्फोटेन इन्फो संपर्क इंफोटेनमेंट का इंडिया लिमिटेड थी, जिसको कि एक्सेस पॉइंट दिए गए थे। और यही जो काम करा रही थी पॉइंट इसने वे टू वेल्थ और जी के एन सिक्योरिटीज़, ये दो कंपनीज हैं जिस सिक्योरिटीज़ मतलब ये ब्रोकरेज हाउस था, इनको प्रेफरेंशियल एक्सेस दिए था। और जबकि आपको बता दें कि संपर्क जो इन्फोटेल है ये किसी भी तरीके से sebi अप्रूव्ड भी नहीं थी और इन इसकी इन दोनों के ऊपर sebi ने बासठ करोड़ रुपए का, बासठ करोड़ अट्ठावन लाख रुपए का इन्होंने पे बैन वो क्या है, पेनल्टी लगाई है। इतने रुपए इनको जमा करने पड़ेंगे बारह परसेंट के ब्याज से ग्यारह सितंबर दो हज़ार पंद्रह से लेकर अभी तक अगर इनका कैलकुलेशन करने के बाद वह इनको जो है इस सबको, इनको सबको प्रोहिबिटेड कर दिया छः महीने के लिए और ब्रोकरेज को दो साल के लिए किया है। और आपको बता दूँ कि इसी के साथ जो है वे टू हेल्थ के ऊपर पंद्रह पॉइंट चौंतीस करोड़ का एक्स्ट्रा किया है बारह परसेंट के हिसाब से, चार परसेंट जी के एन सिक्योरिटी के ऊपर भी चार करोड़ नौ लाख रुपए का एक और बर्डन इनके ऊपर डाला है। तो इस तरीके से ये भुगतान इनको करना पड़ेगा और, और संपर्क इंफोटेनमेंट को तो दो साल की अवधि के लिए जो है बिल्कुल बाजार बाज़ार से दूर कर दिया इन्होंने, किसी तरीके से नहीं करें। तो इस तरीके से बहुत बड़ा स्कैम था और आपको मेरे समझ में इस वीडियो में समझ में आ गया होगा कि क्या मतलब हुआ था, एक्चुअली क्या प्रॉब्लम थी और जो मैंने आपको बताया। अब इसका इफेक्ट क्या पड़ेगा, इसका इफेक्ट आपका किसी भी तरीके से nse में जो आप ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं या फिर आप जो भी काम कर रहे हैं उस पर कुछ भी नहीं पड़ेगा। इसका सबसे बड़ा इम्पैक्ट यही है कि जो आईपीओ लाना चाहती थी nse, वो आईपीओ अब डिले होगा और छः महीने के बाद ही आ पाएगा। छः महीने तक nse किसी भी तरीके से जो भी है डेरिवेटिव्स वगैरह में इसमें काम नहीं कर सकेगी। nse मतलब कोई भी अब नया उसको नहीं जोड़ सकेगी। यही जो मैं अगर देखा जाए तो सिर्फ आईपीओ का ही सबसे मैंने आया है और जो इन्होंने काम किया है उसके ऊपर इनके ऊपर पेनल्टीज तो लगी है, वो तो अलग बात होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को शेयर और लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल को आप vinay sengar नाम से भी सर्च कर सकते हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।